तो एक बार फिर से कोस्ट गार्ड का जो वैकेंसी है वो आ गया। यहाँ पर देख सकते हैं कि यांत्रिक और आपका नाविक के लिए दो दो हज़ार बाईस बैच का ये फॉर्म है जो आया हुआ है और इसका जो अप्लाई होने का डेट है वो जान लीजिए चार जनवरी से आपका फॉर्म अप्लाई होगा, चौदह जनवरी इसका लास्ट डेट रखा गया है। मार्च में आपका पेपर हो जाएगा, यानी कि एग्जाम ऑनलाइन आपका मार्च में होगा। Then आप बात कर लेते हैं कि कितना पैसा लगने वाला है। तो जनरल ओबीसी और डब्ल्यू जो आपका ई डब्ल्यू एस वाला है दो सौ पचास रुपये आपका इसमें लग जाएगा। एस सी एस टी का जीरो रुपये कोई चार्ज नहीं लगेगा, आप आराम से भर सकते हैं। ठीक, अब बात करते हैं कि टोटल कितना पोस्ट है। तीन सौ बाईस टोटल पोस्ट रखा गया है। एज लिमिट का बात किया जाए तो अलग अलग आपका एज लिमिट रखा है। यहाँ नाविक जीडी के लिए कुछ है और नाविक DB के लिए कुछ अलग है। तो एक अगस्त से लेकर दो हज़ार और 31 जुलाई 2004 के अंदर में अगर आपका डीओबी पड़ता है तो आप यांत्रिक नाविक जीडी वाला आराम से फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। ठीक, एक बार और रिपीट करते हैं, एक अगस्त 2000 से लेकर 31 जुलाई 2004 के अंदर आपका अगर डेट ऑफ बर्थ आता है तो आप यांत्रिक और नाविक जीडी वाला फॉर्म आराम से अप्लाई करेंगे। अगला आपका बात करते हैं नाविक DB का, तो 1 अक्टूबर 2000 से लेकर 31 सितंबर 2004 के अंदर में अगर आपका डीओबी आता है तो आप नाविक DB वाला भी फॉर्म आराम से भर सकते हैं। ठीक, अब आते 322 जो पोस्ट है, क्या क्या क्राइटेरिया है, तब ये सब आपको बता देते हैं, क्या क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांग कर रहे हैं यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर पोस्ट नेम यहाँ पर टोटल लिखा गया, पोस्ट वाइज आपका वैकेंसी है। ठीक, नाविक जनरल ड्यूटी में अगर आप जाते हैं तो 260 पोस्ट यहाँ पर रखा है और इसमें अलग अलग जो ब्रांच है उसका हम बात करते हैं। नाविक डोमेस्टिक में बात किया जाए तो 35 पोस्ट है, यांत्रिक में 27 पोस्ट है। कैटेगरी वाइज अब थोड़ा देखते हैं कि किस कास्ट के लिए कितना रखा है यहाँ पर। तो नाविक जीडी में टोटल जो पोस्ट है आपका 260 है। ओके, जनरल में 112 पोस्ट आपको देखने को मिलेगा। अगर आप ईडब्ल्यूएस से अप्लाई करते हैं तो आपको 28 पोस्ट यहाँ पर देखने को मिलेगा। ओबीसी में 72 है, एससी के लिए 37 पोस्ट है, एसटी के लिए 11 पोस्ट है। ये बात करते हैं, ये था आपका नाविक जीडी का 260 पोस्ट है, कैटेगरी वाइज आपको बता दिए, तो इसमें आप ज़रूर अप्लाई करिएगा, इसमें ज़्यादा पोस्ट है। ठीक, नाविक DB में 35 पोस्ट है, जनरल के लिए 12 रखा है, ईडब्ल्यूएस के लिए दो ही पोस्ट है, तो ये थोड़ा सा दिक्कत पैदा करेगा। लेकिन हम आपको नाविक जीडी के लिए बोलेंगे कि आप 100% एयरफोर्स वाले भी लड़के डाल दें जो रिजल्ट का और इनरोलमेंट का वेट कर रहे हैं, आपके पास मौका है, साइड में इसको भी देखते रहिए। ठीक, जो रिजल्ट तो आना है वो तो आएगा, वो तो कहीं नहीं जाएगा, लेकिन अभी खाली बैठ कर क्या करना है, भर दीजिए इस फॉर्म को। ठीक, कोई मतलब कि छोड़ेगा नहीं, चाहे आपका इनरोलमेंट आने वाला हो चाहे आपका रिजल्ट आने वाला, आप भर दीजिए, क्योंकि अभी आपका नौटंकी से अच्छा है कि इसमें थोड़ा बहुत पढ़ाई वढ़ाई करके आगे का प्रोसेस देखे, अगर होता है तो ये भी उतना भी भाई वाई ग्रुप से इसको कंपेयर कर सकते हैं। ठीक, Airforce Y group से आप इसको कंपेयर कोस्ट गार्ड को कर आराम से कर, एक से तो नहीं कर सकते, लेकिन वाई तक का आपका लिमिट है, नेवी एस एस आर तक आप देख सकते हैं, ये उसका स्टैंडर्ड में ये जॉब आ जाएगा आपका।
नाविक DB में आपको 35 पोस्ट जनरल वगैरह बता ही दिए। यांत्रिक मैकेनिकल का 13 पोस्ट है, यहाँ पर जनरल में चार पोस्ट, ईडब्ल्यूएस में एक पोस्ट, ओबीसी में दो, एससी में ज़ीरो रखा है भाई, एसटी में छः पोस्ट है। यांत्रिक इलेक्ट्रिकल के लिए अगर अप्लाई करते हैं बहुत कम पोस्ट है, जनरल में छः, ईडब्ल्यूएस दो, ओबीसी दो, एससी एक, एसटी ज़ीरो। यांत्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स में पाँच पोस्ट है, जनरल में तीन है, E W S zero, O B C zero. मतलब कि बेस्ट हमको ये लग रहा है कि आप इसमें देखें, नाविक जीडी में 260 पोस्ट है, ठीक। अब इसमें आप अगला अप्लाई करिए, ठीक, बढ़िया से एग्जाम दीजिए, तैयारी करिए, अच्छा मार्क्स लाइए, और फिजिकल वगैरह निकल गया तो मेडिकल में आप अगर पास होते हैं तो हो गया, आपका ज्वाइनिंग हो जाएगा, ठीक। अब बात करते हैं कि क्या क्या क्राइटेरिया क्या है एजुकेशन का। तो नाविक जनरल ड्यूटी जीडी के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो ten plus two intermediate exam with physics and mathematics as a subject. अगर आप मैथ और फिजिक्स तो आपका ट्वेल्थ क्लास में था, टेन प्लस टू आपने पास किया तो जीडी के लिए आप अप्लाई कर पाएंगे नाविक जनरल ड्यूटी के लिए। अगर यहाँ पर बात करते हैं आपका DB के लिए तो टेंथ क्लास आपको पास होना ज़रूरी है। कोई भी आपका बोर्ड हो, सीबीएसई हो चाहे कोई भी स्टेट बोर्ड हो, अगर आप DB में अप्लाई करते हैं तो आप आराम से निकाल सकते हैं। DB के लिए टेंथ पास होना ज़रूरी है। यांत्रिक के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो, तो लिखा है कि कैंडिडेट हुआ है pass tenth with engineering diploma in elect, मतलब कि टेंथ पास तो होना ही चाहिए, साथ में डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल फलाना ढिमकाना है, तो उसमें उतना आपको बस वो जीडी और DB पर ध्यान देना है, ठीक। जो ट्वेल्थ क्लास अपना मैथ्स से जो साइंस लिए थे तो DB वाला जीडी का डाल देंगे, जिन्होंने अभी आर्ट्स वगैरह कॉमर्स वगैरह ट्वेल्थ में लिया हुआ है तो वो DB डाल देंगे। टेंथ तो आपने पास तो किया ही होगा, ठीक। फिजिकल डिटेल आपको पता ही, एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर ये आपका हाइट, चेस्ट मिनिमम फुलाना है पाँच सेंटीमीटर मेडिकल में, बट वो उतना ये हमको नहीं दिखता है, ठीक। और आगे आपका हियरिंग वगैरह ये सब आपको ये बात की बात है, पहले तो आपको ये ज़रूरी जानना है कि जो ये आपको पहले एग्ज़ाम को देखना है, ठीक। बहुत ही सही आपका आराम से हो जाएगा अगर आप इसमें थोड़ा सा टाइम देते हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक। देख लीजिएगा। और नीचे आप और, और कोई दिक्कत होगा तो आप कमेंट्स करिएगा। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, Unacademy का पूरा मेरा कोर्स और लाइव आज का जो क्लास का लिंक होगा सारा कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, उसको भी ज्वाइन करिए ताकि आपका तैयारी फ्री में हो जाए, ठीक। पैसा वैसा नहीं देना है कहीं पे। तो Unacademy पर जाकर आप कोस्ट गार्ड के लिए, ठीक, मैंने बात ध्यान से सुनिएगा, कोस्ट गार्ड के लिए और आपका नेवी एयरफोर्स, ये तीनों जो कैटेगरी है ये डिफेंस वाला, और इसका वहाँ पर हम अब पढ़ाते भी हैं और आपका क्लास भी लेते हैं। तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में स्पेशल क्लास का मेरा लिंक होगा, आज का सात बजे मेरा क्लास है, आप जाकर वहाँ पर फॉलो करिएगा।
और अगर आप प्लस वाला कोर्स लेना चाहते हैं तो अग्निपथ में आप इनरोल हो जाइए, वाई ग्रुप के लिए बहुत ही सूटेबल बैच है यहाँ पर। और अगर आप एक बार प्लस लेते हैं, चाहे आपका कोई भी कैटेगरी हो, ठीक, आप एयरफोर्स का तैयारी करें, चाहे कोस्ट गार्ड का करें, चाहे नेवी का करें, आप इसके जितने भी एजुकेटर है उससे आप पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक। और आगे कमांडो करके बैच है 2.1 करके, ये आज से ही बैच आपका शुरू हुआ है। अग्निपथ भी बैच आपका आज से ही आपका स्टार्ट हुआ है, ठीक। जैगवार करके एक बैच है एयरफोर्स के लिए, वो भी आपका आज ही से स्टार्ट हुआ है। तो बहुत बैच है आपको पढ़ने के लिए प्लस में, ठीक। तो लिंक सबका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। Coupon Code होता है आपका, पता ही होगा, Arawala. ये जो आपका इतना सारा चौबीस महीने, बारह महीना, छः महीना जो भी आपको लेना है प्लस वाला आप बाई कर सकते हैं। यहाँ पर रेफरल कोड आता है जहाँ पर आपको डालना होता है Arawala, ठीक। डालकर आप प्रोसीड टू पे करेंगे, आपका ये कोड लग जाएगा, टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाता है। अगर आप एयरफोर्स, नेवी और कोस्ट गार्ड में प्लस लेंगे तो आपको चार हज़ार पचास रुपया पड़ेगा कोड लगाने के बाद। छः महीने का कोर्स काफ़ी होगा, ठीक। अगर वो तीन महीना का भी लेते हैं तो वो भी आपके लिए सही रहेगा। अब आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा कौन सूटेबल है आपका। नीचे लिंक दे देंगे, सबका चेकआउट ज़रूर करिएगा जाकर एक बार। और सब कुछ बता ही दिए। अनअकैडमी पर जो भी आपका टीचर बहुत बढ़िया फैकल्टी जो भी है आपको टॉप क्लास मिल जाते हैं, सस्ता हो जाता है ऑफलाइन से काफ़ी आपका सस्ता पड़ता है। Quiz, mock, practice set, PDF मिल जाता है। डेली आपको अलग अलग प्रकार का जितना क्लास, जितने टीचर है आप पढ़िए, आपको मतलब कि कम लगेगा क्या अरे भाई कितना टीचर से पढ़ें, मतलब कि पूरा मसाला दिया जाता है कि आइए और यहाँ पर पूरा बढ़िया तरीका से अपना तैयारी करिए, ठीक। अब नहीं तो बहुत सारे लड़के ऑफलाइन जाते हैं, पंद्रह हज़ार डुबाते हैं भाई फिर, और आते हैं फिर अनअकैडमी पर, फिर वो लास्ट में वहीं आएंगे, क्योंकि वहाँ प्रैक्टिस तो कराया नहीं जाएगा आपका, बस वही है आपका, पढ़े तो ठीक है, नहीं पढ़े तो अभी ठीक है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका लिंक होगा अनअकैडमी का, आपको ज़रूर एक बार चेक करना चाहिए, ठीक।